असलाम लेकुम वीवर्स कैसे हैं आप सब और काफी curiosity से भरे हुए तजस्स करते हैं दोस्तों आज की वीडियो आप लोगों के लिए मैं इसलिए बना रहा हूं कि काफी लोगों को काफी जादा टीके लग चुके हैं और उपर नीचे लगे हैं तो इसका हल मैं आपको बताता हूं आप लोगों ने दुबई में वीज़ा लेना है तो उसके लिए आपके पास पहले तो मैं आपको स्किल्ड कैटेगरी के वीज़े के बारे में अपडेट करता हूं स्किल्ड का मतलब होता है हुनर्मन हुनर्मन बंदा दुबई में आये लेकिन वहुनर्मन अपने टेस्ट करवाई है पाकिस्तान से किसी भी मुतलगा बोर्ड से जिदर से उसने वो डिग्री की है वहां से उसने वो टेस्ट करवाई हो किसी भी इदारे से जहां से उनकी वहां की युनिवर्स्ट्री मुंसलिक थी और उसके बाद MOFA Ministry of Foreign Affairs दुबई का आफिस है इसलामाबाद खड़ा मार्किट वहाँ से उसने जाके पहले अपनी टिग्री को वेरिफाई करवा लेना है जो न्यूकमर्द हैं उसने आने से पहले पहले जैसे ये टेस्ट करवानी है उसके बाद उसने जिस कंपनी में उसको वीजा चाहिए या जिस कंपनी में उसकी जॉब की रिक्वाइर्मेंट है उसको ये चीजें अपने पासपोर्ट, बमा पिक्चर, पासपोर्ट, साइज, वाइड बैग्राउंड के साथ और पाकिस्तानी आईडी कार्ड, फ्रंट बैक से उसको सेंड कर देना है तो वो ये वीजा निकाल देगा अगर वीजा खरीदना है किसी से, किसी एजन्सी से, तो उसको भी ये ही चीजों की रिक्वाइर्मेंट होगी, वो आपसे कोई ना कोई रेट मुक लेगा आज कल वीजे की जो कॉस्ट है, डायरेक्ट कॉस्ट है, सीधी सीधी, वो 7500 दिरम है, एमरेट साइडी इंक्लूडेट, लेकिन कोई अपना काम फ्री में थोड़ी करेगा तो इसकी उपर आपको कोई 2500 चार्ज करेगा, कोई 4000 चार्ज करेगा, और आपको एक इंप्लॉइमेंट मज़े का गरम गरम वीजा इशू कर देगा, दुबई से, तो ये तो वो है कि eligibility criteria से वीजा निकला है, लेकिन कुछ लोग तो इस तरह हैं कि वो आना चाहते हैं, मतलब वो पड़े लिखे नहीं हैं, और यहां के काम करना चाहते हैं, लेबर का, वो कैसे आएं, तो वो लोग उस सुरत में आ सकते हैं, कि वो यहां कभी न कभी पहले आए हो, और उनके पास valid emirates ID हो, जिसकी expiry date, दो साल, मसलन जो वीजा उसने इशू करवाया था ना, वो अभी टाइम गुजरा ना हो, आगे ना गया हो, उसी के अंदर duration में हो, तो वो किसी और कंपनी से अपना वीजा ले सकता है, और unskilled वीजा उसको अराम से issue हो जाएगा, cost of visa skilled और unskilled का एक ही है, अगर let's suppose example दे देता हूं, मैं अपनी example देता हूं, कि मैं cancel होकर एक कंपनी से, पाक तो अगर मेरी Emirates ID valid है, Emirates ID पर valid date है, तो मेरा वीजा लगेगा, वरना नहीं लगेगा, एक और चीज़, आज कल कुस जुगार बाजों ने ये scene शुरू किया है, कि fix और done basis पर visa visit visa issue करेंगे, तो वो यहां के system के साथ गयर कानूनी तोर पर खेलेंगे, और आपको एक visa निकाल कर दे देंगे, मैंने बहुत सारे agent से ये चीज़ सुनी है, कि वो ये काम कर रहे हैं, उनको call करेंगे, वो done basis पर आप से visit visa जो 500 या 400 दिरम का हुआ करता था, अप से 6 महने पहले, वो 2500 दिरम आप से उसका charge करके, आपको गयर कानूनी तोर पर यहां बुला लेंगे, आप इस काम को बिलकुल भी support नहीं करूंगा, गयर कानूनी ही होता है, कानूनी तोर पर आना कानूनी तोर पर ही होता है, तो आप तब तक wait कर लीजे, जब तक हमारा ये कानून बदल कर ठीक नहीं हो जाता, और हम लोग पाकिस्तानी legally तोर पर यहां पर आके new commerce allow नहीं हो जाते, तब तक आप wait करें, और इसमें हाँ, आपको कोई भी सवाल है, तो मैं अपना email address इधर वीडियो में छोड़ूंगा, आप उस पर मुझे email करें, अपना WhatsApp नमबर भी email करें, prompt reply ना आने की सुरत में नराज नहीं हो जाएं, मैं आपको reply करूंगा जरूर, लेकिन जब मेरे पा झाल्यूर नहीं हgilktionो मैं जगदोंगा खानीक करें, आपको is won, अपको पार रेकिन जए को जब में झाल्यूराएं करें, अपको